ओके गाईज वैलकम टू माई निव वीडियो तो चलिए गाईज जैसा कि आपको पता है हमारी गेम में आच चुक लिए एक निव विश जिसके अंदर आप देख सकते हमें मिल रहा है पाइरेट्स फ्लैग इमोट जो कि हमारा हर बंदे का सपना होता है तो अब हम पहले अप को दिखाने जा रहा हूँ कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास मेंबर्शिप मेरी दोनों कितनी चल रही है लिटरली है मेरे 36 डेज की रहती है और डाइमंड्स के मारे पास कोई कमी नहीं है 2526 डाइमंड्स इस टाइम हमारी आईडी में है तो अभी फटा फट हम ये इमोट निकालते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं प्राइस पूल में इमोट सबसे में रखा गया है तो चलिए पहले 20 के स्पिन में कुछ नहीं देते हैं एक 200 के मारते हैं इसमें हमें सिर्फ एक पैराशूट है जो काम की चीज लग रही है बाकी इसमें कुछ भी नहीं है भाई सहाब आखिर कारी नोने हमें ग्रोजा दे दी है क्योंकि मेरे पास ग्रोजा की एक स्किन है तो मेरे लिए बहुत बड़ी बालत है गाई लेकिन अभी भी हमें वह चीज नहीं मिले जिसके लिए आए हैं तो अब एक मारते हैं 200 वाली नहीं गाई इसमें भी हम स्केट बोर्ड और पेराशूट ही दिया है इसके अंदर भाई सहब लिट्रली प्रिफावलन पहली पारह में असानी सी मोट वे दिया गाई आग माई इमेजिन नहीं कर सकते गाई जिनों सिर्फ हमें 1120 डाइमट्स में इमोट दे दिया है तो क्या पता गाई अब हमारे बंडल व कुछ नहीं दे रहे हैं गाईज एक और 200 की नहीं दिया गाईज एक और 20 की मारते हैं एक और 20 की मारी गाईज कुछ नहीं दिया फ्रीफार वालों ने 200 वाली में भी कुछ नहीं दे रहे हैं एक और 200 की गाईज एक और 200 की मारते हैं नहीं गाईज इसमें लगाने बर बाद हैं तो फिर अब ही हम जाते हैं अपना मेन लक बनाने जो की होता है हमारा सबका सपना इनक्यूबलेटर क्योंकि इस गया अंदर गायज आपको पता है सब जाते हैं कि इनक्यूबलेटर सभी का टॉप ही टॉप खुल जाए तो पहली फोटिक स्पिन में हमारा बहुत बुरा लक रहा है हमें कुछ भी नहीं तिया फ्रीफiär वालों ने हम अगली एक क्या यह तें इसमें भी क्या देंगे और और बह आई साहाब इन्होंने बह आई साहाब एउल्यूशन स्टाओन दे दिया है का देते हैं नहीं कुछ नहीं देंगे आप देख सकते हैं घद इसर दियां मैं तो चलिए हम जाते हैं एक्सचेंज करने तो हमारे पास ब्लू और रेड है लेकिन गाइज मैं भी कनफर्म नहीं कौन सी बैटर है तो मेरे हिसाब से हम अभी चेंज ना करें और चलते हैं अपनी ग्रोजा के एक्ट्रिब्यूट्स देखने तो गो टू वेपन सेक्शन आर्मरी और अब आप देख सकते हैं ग्रोजा मेरे पास एक निच्चा ही नीचे वाला वो अपना इंक्यूबलेटर है लेकिन एट्रिब्यूट्स उसका सिर्फ डैमेज डबल है और कुछ नहीं तो हम हमारा इंक्यूबलेटरी रखते हैं और अब इमोट्स की बारी इमोट्स मेरे भाई ने भाई सहब करते हिनूबले इमोट्स एक्यूब कर रखे हैं तो अभी हम हमारे बेस्ट इमोट्स एक्यूब करते हैं और अपनी पूरी इंच्यूर्मेट करेंगे पहले तो गाइस हम अपना हर्ट ब्रोकन इमोट्स नहीं मिल रहे पहले एक तो हम गायज जपाएगे सारफ ओ उमोर्स रटाइंगे यहां से ताकि हमारे पास जगा हूँ हमारे अच्छे वाले उमोर्स लगाने की तो चलिए इन्हें हटाया जाई जो हमारे किसी कामकर्णा नहीं है तो अब हम यहाँ पर लगाएंगे हमारा वो वाला इमोट जिसे लोग जानते हैं मकलेरन इमोट के नाम से और यह बहुत गाईज मेरा फेवरिट इमोट रहा है लेकिन अब जहां हमारे पास एम्टन है कहा होगा लेकिन गाईज जैसा कि यह मेरा हार्ट ब्रोकन इमोट नहीं मिल रहा यहर फ्री फार वाले मेरा इमोट खा गए ऐसा कैसा कर सकते हैं गाईज यह मेरा इमोट और मिल गया गाईज मिल गया मिल गया ओके गाइस तो जैसा कि आप देख सकते हैं थोड़ा ना चाहिए हमें बड़ी मुश्किल से मोट मिल चुका है तो मैं यह क्या है ओ गाइस गलते से हमारा मैच लग चुका है तो हम कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी मैच को बैक कर लिया जाए जो कि हम कर चुके हैं और अब हम दिखाते हैं अपने इमोट M10 कते ही OP गाइस और अब हम कर लेते हैं अपने इमोट को डाउनलोड जो की पैक डाउनलोड नहीं था तो ओके गाइस अब हम दिखाते हैं अपना पाइरेट फ्लैड इमोट लगातार गाभाई साहब करते ही ओपी वाली फीलिंग आ रही है में ये पाइरट फ्लैग इमोड दिखाते हुए और मैं आपको यही करना चाहूंगा गाइस कि इन्होंने हमें 1100 डाइमोंड में ये इमोड दे दिया है तो आपको भी गुड़ बाई और आप अपने हीरे मत लगाना बाई लगाए